विंड के दिहाद थाना चीति सिर्द दवोहा गाउं में दो पच्छों में दो महीने पहले मारपीट की घटना होई थी ये मामली की FIR दर्श कराई गई थी इसे विवात के चलते फरियादी और आरोपी पच्छ के भी समझोते को लेकर गाउं में सोमवार को पंचायद बुलाई गई इस पंचायद में फरियादी पच्छ की और से रखी गई बात पर आरोपी पच्छ के लोगों का मुंडन कराए गया मामला यहीं तक नहीं थामा पीडित पच्छ का आरोप है कि आरोपीयों ने गाउं में भी घुमाया है यह मामला सामने आते ही प्रशासनिक अफसर मौके पर पहुँच गये दिहाद थाना पुलिस ने पंचायद में मुंडर करने वालों पर एफाई आर दर्श कर ली है दिहाद थाना पुलिस के मुताबिक दो महीने पहले दिलीप पुत्र बुधराम सर्मा की राम वीर शाक के धरमेंदर और संतो समेत एक अन डंडों से मारपीड की थी इस मारपीड की घटना में दिलीप के भाई ने इन चारो आरोपियों के खलाब दिहाद थाने में अफाई आर दर्श कराई थी इस घटना के बाद यह आरोपी गाउं छोड़ कर फराज चल रहे थे इस पूरे मामले में आरोपी पच्छ ने गाउं के कुछ लोगों से फरियादी पच्छ से समझोता कराये जाने की पहल की गाउं के लोगों ने एक जुठो कर दोनों पच्छों में सुला कराये जाना उचिस समझा इसी बात को लेकर दोनों पच्छों में समझोता कराय जाने के लिए पंचाय सोमवार को बुलाई गई पंचायत के दौरान दोनों पच्छों में सुला किये जाने को लेकर एक दसमलोग पचास लाग खर्च देने की बात की गई इसके अलावा मारपीट के बदले आरोपियों का मुंडन कराया गया आरोप है कि गाउं के दबंगों ने दिलीप के साथ मारपीट करने के आरोपी संतोस और धर्मेन कस्तिर मुडवाने की सजा सुनाई और गाउं में घुमाया इस मामले की जानकारी स्थानिये लोगों ने पुलिस को दी इस सूचना पर देहा थाना पुलिस की जवान मौके पर पहुँच गये इसके बाद शाथ के समाज के लोग देहा थाना पहुचे उन्होंने थाने का घिराओ कर लिया मामला बढ़ता देख भिंड स्पी सेलेंद्र सिक्स चोहान भी मौके पर आ गये पुलिस ने पीडित पच्छ की शिकायत पर बुधराम सर्मा, संजय सर्मा, दिलेव सर्मा, काजू सर्मा, सुनील स्रिवास पर मामला दर्श कर लिया है फिलवक्त गाउं में विवात को देखते हुए पुलिस नेगरानी बढ़ादी और पुलिस फोर्स तैनात भी किया गया है अब इस ताश्य बाद वो क्लियर होगा कि उसमें तुछ अलग कहान ही बता रहे हैं वोग के पहले प्रखमज़ क्या वो आफईयाद दर्श कर लिया और जिन लोह का नाम बताया गया परियादी और उनकी तलाश में भी फोलिस कीम से लगी हुई है और दो आरूपनों में उसमें नाम लपी करेंगे